लोगसबा चोणा दे नाल जुड़ी होई वड़ी खबर सामने आ रही है इंडी अलाइंस दे नाल रलक के लोगसबा चोना लड़ रही है जिना दे विचो होन लोगसबा चोना दे लई पांज उमीदवारां दा एलान कर दिता गया है ता आम आदमी पार्टी दे वलो दिल्ली दे वेच पांज उमीदवारां दा एलान कर दिता गया है पूर्वी दि युझाओंगे आप दा सिरफ एक केंडिडेट खड़ा हुएगा बाकी ते इंडी अलाइंस दे वलो उमीदवार एलान ने जान गेता है दी वटी खबर है दिली तो सामने आ रही है जो थे आ मादमी पार्टी दे वलो लोग सबा चूणा दे लई उमीदवार एलान कर दिता गया एक वार फेर तो दोहरा दिन ने आ आ मादमी पार्टी दे वलो दिली दे वेच पांच उमीदवार एलान कीता गया ता दास दिये के संदीप पाठक दिल्ली तो जुड़े ने उना दा ठी कहना है इस उपर आउजान दे वो सीधा सीधा जब आप वोट शेयर को एड करके जो निकाल रहे हैं वो राजनीती में बिल्कुल करेक्ट कभी उतरता नहीं है टोटल वोटिंग परसेंटेज को अगर आप देखेंगे तो हर इलेक्शन में वो अलग-अलग वेरी करता है किस सेग्मेंट से कितना वोटिंग परसेंटेज टर्न आउट हुआ वो अलग-अलग डिपेंड करता है इलेक्शन इलेक्शन डिपेंड करता है, कैंडिडेट पे भी डिपेंड करता है और जब आप कॉंबिनेशन में दो पॉलिटिकल पार्टी जाते हैं तो यह सारी परिस्थितियां बदल जाती है तो वो वर्काउट नहीं करेगा इस बार इंडिया अलाइंस पूरी मजबूती से चुनाव लड़ रही है और देश को एक विकल्प की जरूरत है तो पूरी जनता की जो मानस है वो बदलाव के लिए रहेगा और चुनाव जीतेंगे